नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ ज्योति सांगवान। आप देख रहे हैं बड़ी बात। विवादित बयानों के लिए मशहूर चंडीगढ़ से बीजेपी महिला सांसद किरण खेर ने एक बार फिर से विवादित बयान दिया। किरण खेर अभिनेत्री से नेत्री बनी है, लेकिन इस बदलाव के बाद वो समाज में क्या बोलना है अक्सर ये भूल जाती हैं। फिल्मों में रिटेक उन्हें जरूर मिलता होगा, लेकिन यहाँ बयान के बाद यू टर्न लेना पड़ता है। और चंडीगढ़ में सत्रह नवंबर को हुए गैंगरेप मामले पर उन्होंने पहले पीड़िता को ऑटो में न बैठने का सुझाव दिया, नसीहत दी गई। उसके बाद में कहा कि उनके बयान का ये मायना कतई नहीं था, ये मतलब नहीं था। तो सांसद साहिबा चंडीगढ़ जैसे शहर में लड़कियों को सुरक्षा देने के लिए कोई कदम नहीं उठा पा रही, तो नसीहत से काम चलाने की पूरी कोशिशों में जुटी। हरियाणा और पंजाब की राजधानी चंडीगढ़, केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़, देश के सबसे साफ सुथरे शहरों में शामिल चंडीगढ़, और इस खूबसूरत शहर के लोगों ने सांसद बनाया एक खूबसूरत फिल्म अभिनेत्री से नेत्री बनी किरण खेर को। 2014 में चुनाव जीतने के बाद से किरण खेर चंडीगढ़ में कम ही नजर आई। जब जब वो मुंबई से चंडीगढ़ आई तो विवादित बयान साथ लेकर ही आई। खासकर पिछले कुछ महीनों में खेर का बोल और खामोशी दोनों ही विवाद बन गए। चंडीगढ़ की सुखना लेक जब सूखने के कगार पर थी, तब शहर की सांसद का अता पता नहीं था। अगर वो मामले को लेकर गंभीर थी तो नजर क्यों नहीं आई। राम रहीम मामले में चंडीगढ़ में भी तनाव था, लेकिन तब भी सांसद मौन थी, गायब थी। वर्णिका कुंडू मामले में किरण खेर कुछ नहीं बोली और अब चंडीगढ़ में 17 नवंबर को हुए गैंगरेप के मामले में वो बोली हैं तो क्या बोली हैं वो आप सुनिए। खेर के इस बोल का उन्हें कुछ घंटे में आभास भी हुआ तो यू टर्न ले गई।
मैं उस बच्ची की समझदारी को भी मैं थोड़ा सा कहना चाहती हूँ कि बेटा, सारी बच्चियों को ऑलरेडी जब कोई तीन आदमी बैठे हुए हैं उसके अंदर, तो आपको उसमें बेटा नहीं चढ़ना चाहिए। I am saying this to protect the girls कि मतलब आप, और क्या है कि हम लोग भी कभी टैक्सी लेते थे, समझो मुंबई में भी हम किसी ना किसी जो हमको साथ छोड़ने आता था उसको नंबर लिखा देते थे टैक्सी का कि बेटा ये नंबर लिख लो, you know, इसका, इसका ये कर लो, because we wanted our safety as girls. I remember as a girl.
देखिए, मैंने तो ये कहा था कि ज़माना बड़ा ख़राब है, बच्चियों को, हमको खुद भी, लेडीज़ को, बच्चों को थोड़ी एहतियात बरतनी चाहिए कि अगर एक ऑटो में तीन आदमी बैठे हैं पहले से तो थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। As a mother I am saying this, क्योंकि आजकल तो आपको पता है वारदात सब जगह हो रही है पूरे देश में। अब किसी आदमी के दिमाग में क्या चल रहा है तो हम नहीं कह सकते।
किरण खेर ने अपने बयान से भले ही किनारा करते हुए लड़कियों को नसीहत दी है, पुलिस की ओर से मदद की बात कही है, लेकिन उन्हीं की पार्टी से ताल्लुक रखने वाले पीएम नरेंद्र मोदी उनके बयानों से कतई इत्तेफाक नहीं रखते।
मंच से मैं उन माताओं और उनके पिताओं से पूछना चाहता हूं, हर मां बाप से पूछना चाहता हूं कि आपके घर में बेटी दस साल की होती है, बारह साल की होती है, मां और बाप चौकन्ने रहते, हर बार पूछते हैं कहां जा रही हो, कब आओगी, पहुंचने के बाद फोन करना। बेटी को तो सैकड़ों सवाल मां बाप पूछते हैं, लेकिन क्या कभी मां बाप ने अपने बेटे को पूछने की हिम्मत की है? कहां जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, कौन दोस्त है? आखिर बलात्कार करने वाला किसी के किसी का बेटा तो है, उसके भी तो कोई न कोई मां बाप है। क्या मां बाप के नाते हमने अपने बेटे को पूछा कि तुम क्या कर रहे हो, कहां जा रहे हो? अगर हाँ मां बाप तय करें कि हमने बेटियों पे जितने बंधन डाले हैं, कभी बेटों पर भी डाल करके देखो तो सही, उसे कभी पूछो तो सही।
असल में किरण खेर एक अभिनेत्री हैं जो फिल्मों में लोगों का मनोरंजन करती हैं। कुछ महीने पहले उन्होंने चंडीगढ़ में खुद पर भी बयान दिया था कि वो जब से सांसद बनी हैं तब से एक्टर से ट्रैक्टर हो गई हैं। इस तरह के बयान देने के बाद गैंगरेप जैसे संवेदनशील मुद्दे पर दिए उनके दोनों ही बयान पीड़िता कतई नहीं सुनना चाहेगी। ब्यूरो रिपोर्ट, Khabrain Abhi Tak. देखिए, शर्मनाक तो है कि सुरक्षा नहीं दे पाती तो सुझाव के साथ आप सामने आ जाते हैं। जब सुझाव को लेकर घेरे जाते हैं कि पीड़िता को आप मरहम देने के बजाय जख्म पर नमक छिड़क रहे हैं अपने बयान के जरिए, तो सफाई भी देते हैं कि बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। बयान के जो शाब्दिक अर्थ हैं उन पर ना जाइए, उन पर राजनीति करना कतई सही नहीं है या कहीं के सरासर गलत है। ये बातें किरण खेर की तरफ से कह दी गई, लेकिन एक मां के तौर पर यह सुझाव मैंने दिया, ये बात उनकी तरफ से कही गई, लेकिन क्या उनकी बेटी के साथ या किसी भी उस सियासतदान की बेटी के साथ जो इस तरह के बयान देते हैं, इस तरह की नसीहत देते हैं, अगर इसी तरह की वारदात हो जाती है तो क्या इन्हीं तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया जाएगा? ये बड़ा सवाल है। साथ ही चंडीगढ़ जैसे शहर में क्या सुरक्षा दे पाना इतना मुश्किल है और क्या सुरक्षा नहीं देंगे तो इस तरह की बयानबाजियां लगातार सत्तासीन जो दल हैं उनके नेताओं की तरफ से, उनके सांसदों की तरफ से की जाएंगी और कब इन पर अंकुश लगेगा इस तरह की बयानबाजियों पर? इन सवालों के जवाब हम लेंगे। कुछ खास मेहमान हैं मेरे साथ स्टूडियो में जिनसे चर्चा करेंगे इस मसले को लेकर। डॉक्टर शालिनी शर्मा हैं हमारे साथ, सामाजिक कार्यकर्ता आप हैं। भूम सिंह राणा कांग्रेस का पक्ष रखेंगे इस चर्चा में। राजीव रंजन वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ स्टूडियो में हैं। साथ ही बीएस डोगरा रिटायर्ड एएसपी आप हैं सीबीआई से, और रेणु भाटिया सरकार की तरफ से या कहीं बीजेपी की तरफ से प्रवक्ता हैं इस पूरी चर्चा को लेकर। स्वागत है आप सभी का इस चर्चा में। और बड़ी बात की शुरुआत करेंगे, चूंकि बीजेपी से जुड़ा ये मसला है। रेणु भाटिया जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ी हैं। भाटिया जी, आपके पास मैं आऊंगी और जानूंगी कि सुरक्षा कब तक नहीं देंगे और सुझाव कब तक देते रहेंगे।
देखिए मुझे ऐसे लगता है कि हमारे किसी भी बड़े नेता ने अगर बयान दिया होता है तो हमें उसको समझना बहुत जरूरी है।
जी।
और जो उन्होंने बात करी किरण खेर जी ने, खैर आपको क्लियर कर दी बात, और मैं भी आपको यही बात कहूंगी कि आप और हम जब भी कहीं ट्रैवल करते हैं तो अपने बच्चों को बाहर ट्रैवल करने से पहले या निकलने से पहले ये नसीहत जरूर देते हैं।
नहीं, मुझे आपत्ति है आपके इस बात से। बहुत शुरुआत में मैं आपको रोक रही हूँ माफी के साथ।
नहीं, आप मेरी पूरी आप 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 मेरी बात पूरी सुनिए ज्योति जी, ज्योति जी,
बच्चों का जिक्र नहीं किया गया मैडम, बच्चों का जिक्र नहीं किया गया, लड़कियों का जिक्र किया गया है, लड़की का जिक्र किया गया है, गैंगरेप की पीड़िता को सुझाव दिया गया है, तो बच्चों को मत कहिए, बच्चों और लड़कियों में अंतर है।
हाँ। मैं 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 आपको ज्योति जी पूरी बात तो कर लूं।
बताइए जी।
उन्होंने जो अपनी बात रखी उसके ऊपर मैं कह रही हूँ कि उन्होंने ये कहा कि मैंने अपनी बच्ची की तरह उसको ये बात कही है।
जी।
आपने शायद उनके शब्दों को ध्यान से नहीं सुना या फिर आप, है ना, तो उन्होंने ये कहा कि मैं अपनी बच्ची की तरह उसे ये कह रही हूँ कि कभी भी इस तरह से कोई ऑटो या इस तरह वाली बात होती है, डेफिनेटली ये जो हुआ ये बहुत दुखदाई है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
सुना मैंने, सुना जी। हम्म।
परंतु जो उन्होंने बात कही, अगर हम उसके ऊपर डिबेट कर रहे हैं, डिबेट के दो वर्जन हो जाएंगे यहाँ पर। एक तो डिबेट होती है कि इस तरह से ऐसे हुआ, हमने बच्चों को कैसे समझाना है, कैसे प्रिपेयर करना है।
नहीं, बच्चों को नहीं समझाया गया ना मैडम, बच्चों को समझाया जाता।
दूसरा ये वर्जन हो जाता है, दूसरा ये वर्जन हो जाता।
सुनिए एक बार के लिए, पीएम नरेंद्र मोदी खुद मंच से कह चुके हैं कि जो रेप करते हैं वो भी किसी ना किसी के बेटे हैं, बच्चों में बेटे भी शामिल हैं जो कि आरोपी हैं, जो कि दोषी हैं, फिर उनको भी सुझाव दिए जाएं।
ज्योति, आप और मैं वर्किंग हैं, हम लोग भी जब फील्ड में निकलते हैं, हम difference between male and female security and difference between male and female eye gesture भी समझते हैं।
जी।
तो ये बात बहुत जरूरी है कि आ, हम अपने बच्चों की, बेटों की शुरुआत से, बेटों से शुरुआत जरूर करें, ये ये एक अलग, ये एक अलग विषय है, परंतु जो उस बेटी के साथ हुआ वो बड़ा दुखदाई है।
हम्म। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल शोभा नहीं देती इस तरह की बातें। सरकार पक्ष की तरफ से अगर इस तरह की बातें आती है। भूम सिंह जी आपके पास मैं आऊंगी, आप रुकिए एक बार के लिए। भाटिया जी आऊंगी मैं आपके पास एक और सवाल के साथ। आपने जो अभी बात कही कि आपका भी यही मानना है कि हम वर्किंग हैं, हम ध्यान रखें, सरकार अगर इस तरह की नैतिक बातें रखती, रख, कहती रही या रखती रही इस तरह के बयान सामने, क्या लगता है भूम सिंह जी, क्राइम पर रोक लग पाएगी? सरकार अगर नैतिक बातें करेगी, सिर्फ सुझाव सरकार के नेता, सांसद और प्रवक्ता देते रहेंगे।
इस घटना ने चंडीगढ़ को शर्मसार किया है और इसके बाद हमारे सांसद जी बजाय वहां उसको ट्रीटमेंट देने के या और अच्छे सुरक्षा के मीटिंग्स करके और सख्त आदेश देने के, आप उन्हें एक अलग से सुझाव दे रहे हैं।
जी।
ऐसे सुझाव के अंदर हमारी तो इसका मतलब फिर चंडीगढ़ की बेटियां कहीं स्कूल कॉलेज या और कहीं पे जाना बंद कर दें और वो देखें कि काफ़ी कितना कुछ क्या भय का माहौल है, कैसा माहौल है।
जी।
इसके अंदर मैडम ने फिल्मों में काम करती हैं, मैडम की बेबाकी जो बातें हैं वो बिल्कुल फिल्मों वाली लगती हैं। उन्हें तो हर तरह की कोई ना कोई किसी ना किसी तरह की बात करने का एक कोई सीरियसनेस नहीं है इसके अंदर।
हम्म।
और ये बिल्कुल एक सांसद की यहाँ पे चंडीगढ़ के लोगों ने जिस उससे चुना था, आज उसने बिल्कुल यहाँ पे ये दिखा दिया है कि वो इसके प्रति बिल्कुल लापरवाह हैं, कोई सीरियस नहीं है, कोई प्रशासन नहीं है।
जी।
और कितने दिन के बाद वहां पे उनको पकड़ा गया है, कोई प्रशासन की कोई जिम्मेवारी नहीं मिली।
हाँ।
और सांसद जी ने एक दिन भी आके ये बयान भी मैं कहता हूं भी आठ दस दिन के बाद दिया है, वरना एक दो दिन बाद आके यहां पुलिस को और अच्छे उससे करती ताकि सांत्वना मिलती, चंडीगढ़ सुरक्षित रहता।
हम्म। जी बिल्कुल। हाँ, अपेक्षित, अपेक्षित यही था, उम्मीदें यही थी कि जनता के बाशिंदे आप हैं।
हिंदुस्तान का सबसे सुरक्षित शहर माना जाता है और आज जिस तरह की घटना हुई है, आज मुझे लगता है भी हरियाणा की राजधानी है बिल्कुल सुरक्षित नहीं है।
हम्म। शालिनी जी, आपके पास मैं आऊंगी। सांसद से उम्मीद की जाती है कि वो पीड़िता से मिलती, वो पुलिस को कहती कि सख्त एक्शन लीजिए। इस तरह के बयान सामने आते हैं कि तीन लोग पहले से ऑटो में थे तो पीड़िता को ध्यान रखना चाहिए था, ये नसीहत दी जाती है। क्या लगता है संदेश क्या जाएगा?
जी अ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। ये बहुत ही संवेदनशील मुद्दा था। सांसद महिला भी हैं और एक जिम्मेदार पद पर भी हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी बनती है।
जी।
मैंने सुबह से अभी उनका बयान सुना आप ही के टीवी चैनल के माध्यम से, और मैंने सुना कि उनकी एक पंक्ति, वो कह रही थी कि माँ की तरह मैं ये नसीहत देना चाहूँगी।
हम्म।
ज्योति जी, आप भी महिला हैं, आप भी लड़की हैं, मैं भी महिला हूँ, और किरण खेर जी भी एक महिला है, मेरी भी एक बेटी है।
बिल्कुल।
मैं आपको एक बात बताऊं कि अभी तक ये देश सुरक्षित नहीं है बेटियों के लिए, इसमें कोई शक नहीं है।
हाँ। हम्म।
लेकिन ये बात जब एक माँ के दिल से निकलती है तो वो समझ में आती है, लेकिन जब एक सांसद ये बात कहती है, एक जिम्मेदार पद पर बैठा हुआ व्यक्ति ये बात कहता है, तो इसके लिए सबसे पहले अकाउंटेबिलिटी उस सरकार की भी बन जाती है जिसके माध्यम से ये बात कही जाती है।
बिल्कुल। हाँ।
ये केवल एक सांसद का बयान नहीं है, ये एक माँ का बयान भी है।
बिल्कुल।
और मैं ये कहूँगी कि जिम्मेदार पदों पर बैठे हुए जो व्यक्ति हैं वो कोई भी इस तरह का यदि बयान देते हैं तो इससे नारी जाति प्रताड़ित होती है, दुखी होती है।
हम्म। बिल्कुल, यही बात मैंने कही कि सरकार की ओर से अगर इस तरह की सरकार की ओर से अगर इस तरह की बातें आएंगी तो सुरक्षा कौन देगा? बड़ा सवाल यही है। रंजन रंजन जी आपके पास मैं आऊंगी।
जी बिल्कुल।
सांसद इस तरह के बयान देते हैं, क्या लगता है सुरक्षा मिल पाएगी? एक मां के तौर पर नसीहत दे रही है, इस तरह की सफाई भी पेश की जाती है।
देखिए, लेजिस्लेचर जो है ये डेमोक्रेसी का सबसे पावरफुल पिलर है।
हम्म।
और जब आप पब्लिक लाइफ में होते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का ऐसा स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए जिसका कि मिस इंटरप्रिटेशन हो और जो एक मैसेज दे कि ये जो हमारा पिलर है, ये जो हमारा सिस्टम है, सॉफ्ट है।
जी।
इससे लोगों को गलत काम करने के लिए एक उसका हौसला बुलंद होता है। एक सामान्य आदमी के रूप में, एक्टर के रूप में, एक डिफरेंट कैपेसिटी में आप प्रीच कर सकते हैं, लेकिन लेजिस्लेटर का जब आप पार्ट है और एक सिस्टम का हिस्सा है तो वहाँ आप प्रीच बियॉन्ड ए पॉइंट नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल।
पहले आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, पहले आपको ये साबित करना पड़ेगा कि आपके तरफ से अथाह प्रयास हो रहा है, इसके बावजूद कुछ खामियां हो जाती हैं।
हाँ।
और चूंकि सिविल सोसाइटी भी एक स्टेक होल्डर है, हम आपसे थोड़ा सा उम्मीद करते हैं कि सर्टन प्रिकॉशंस आप ऑब्जर्व लें।
हम्म। बिल्कुल।
एक तरफ टोटल इनएफिशिएंसी है, सुरक्षा के नाम पर कुछ नहीं है, ये तो संजोग है, ऐसा कोई किसी भी बात की गारंटी नहीं है कि स्कूटर में, ऑटो में अगर एक लड़की हो और एक लड़का और तीन लड़की हो तो तीनों लड़की सुरक्षित है, कोई गारंटी नहीं है।
हम्म। बिल्कुल, इस बात की भी क्या गारंटी है कि सड़क पर अगर लड़की खड़ी रहती, अगले अगर कहीं ऑटो का इंतजार करती, वहां रेप नहीं होता।
बिल, ज्योति, बिल्कुल कोई गारंटी नहीं है, ये टोटल इनसेंसिबिलिटी है।
जी।
और पॉलिटिकल क्लास अकाउंटेबिलिटी के साथ वो Politics करते नहीं है, वो आया राम गया राम की Politics करते हैं और लोगों को they take for people for a ride कि कोई बात नहीं, चलो गरीब आदमी है, हो गया, हमने बोल दिया, सफाई दे दिया।
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
ये एक जो कैजुअल अप्रोच है, रूटीन अप्रोच है, इससे हमारा सारा सिस्टम और लोगों का डेमोक्रेसी में ये कमजोर पड़ रहा है।
हाँ। बिल्कुल, शुरुआत में भी मैंने कहा कि बड़ा बयान एक दिया गया हल्के शब्दों के इस्तेमाल के साथ। डोगरा साहब आपके पास मैं आऊंगी, आपने सीबीआई में आपने काम किया, अधिकारी आप रहे हैं, दोषियों की मानसिकता को बहुत करीब से आपने देखा है। क्या लगता है, एक तो सजा का खौफ नहीं है, फिर इस तरह के बयान जो कि हिम्मत बढ़ाते हैं अपराधियों की?
ये आपका कहना बिल्कुल सही है।
जी।
हमारा जो सोसाइटी है that should be crime free society.
हम्म।
ये काम लेजिस्लेचर का है और, और हमारी पुलिस का है। अब कहते हैं कि भी बेटी वहां ना बैठे कि तीन स्कूटर में बैठे हो, तो बेटी अ-, अगर उसके पास पैसे अलग स्कूटर करने के नहीं हो या कार करने के नहीं हो तो बेचारी कहां पर बैठेगी?
हाँ। बिल्कुल।
ये हमारा काम है, लेजिस्लेचर का काम है, पुलिस का काम है कि हम पब्लिक में कॉन्फिडेंस बिल्ड करें कि कोई भी बेटी बहन जो है रात को दस बजे जाए या बारह बजे जाए, उसको डरना नहीं चाहिए।
हम्म।
ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब हम पब्लिक में कॉन्फिडेंस पैदा करेंगे और पुलिस का ये होगा कि भी पुलिस का खौफ होगा कि अगर हम कोई क्राइम करने जा रहे हैं तो हमारे साथ क्या उसका हशर होगा, और हमें ज़्यादा से ज़्यादा सजा मिलेगी।
बिल्कुल। हाँ।
तो विवादित बयान अपनी जगह अलग है। बयान देने की अपेक्षा करना यह चाहिए था कि हम क्या क्या स्टेप्स लेने जा रहे हैं जिससे फ्यूचर में ऐसे इंसिडेंट दोबारा रेकर ना हो।
हम्म। बिल्कुल। हाँ।
बयान बयानबाजी से ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला है।
जी।
ज़्यादा ये होना चाहिए था कि हमने ये सुरक्षा की है और फ्यूचर में हम ये जो कह सकते हैं कि नहीं होगी।
ठीक है, बिल्कुल ये कदम हम उठाने वाले हैं। पहले हम पहले हम पूरी चर्चा कर रहे थे बड़ी बात में कि किरण खेर ने क्या कहा, उस बयान के क्या मायने निकलते हैं।
ये कदम उठाने वाले हैं।
अब इस चर्चा में ये बात भी शामिल हो गई, चूंकि रेणु भाटिया का मानना है कि वो इस बयान का समर्थन करती हैं, वो किरण खेर के साथ खड़ी है। तो रेणु भाटिया, आपसे भी मेरा सवाल है कि अगर वो लड़की उस ऑटो में नहीं बैठती जिसमें तीन शख्स पहले से उपस्थित हैं, क्या आप गारंटी लेंगी, क्या आपकी सांसद गारंटी लेगी, आपकी सरकार इस बात की गारंटी लेगी कि सड़क पर रेप या गैंगरेप नहीं होगा?
देखिए, इन शब्दों को उसका मायने और बेटियों के साथ इस तरह से ना हो, डेफिनेटली आप और हम सभी इस पैनल में बैठे हुए लोग चाहेंगे कि किसी भी बेटी के साथ इस तरह की अनहोनी ना हो।
जी।
और हम लोग समाज में ऐसा आ, आ, समाज को ऐसा रास्ता बनाना चाहते हैं हम सब मिलकर कि ये सोच पुरुषों में आए ही ना कि बेटियों के साथ इस तरह के दुष्कर्म की भावना सोचनी भी है, करना तो दूर, सोचने पे भी ना मजबूर हो।
तो इस तरह के बयानों से मदद मिलेगी फिर उसमें?
परंतु परंतु क्या हमें आ, अपनी बेटियों को या बेटों को गाइडलाइंस देनी है या नहीं, ये भी एक विषय है।
हम्म।
जैसे मोदी जी ने आज अपने उसमें कहा कि हमें अपने बेटों को भी बचपन से ये नसीहत देनी है कि उनको बेटियों के साथ किस तरह का व्यवहार करना है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट विषय है।
ठीक है, ये काफी पहले का हालांकि बयान है पीएम का, लेकिन आप ये बताइए कि बेटों को भी गाइडलाइंस देनी है, अब आप ये बात कह रही हैं, क्या लगता है कि एक ऐसा सामाजिक माकूल माहौल बनाना है कि इस तरह के अपराध ना हो, तो ये बयान मददगार होंगे या सुरक्षा को कम कर देंगे कि अपराधियों को लगेगा कि बेटियां जो हैं, पीड़िताएं जो हैं, वो घर पर रहे, वो देर रात ना निकले, अगर उस ऑटो में वो बैठती है जिसमें तीन लड़के पहले से सवार हैं तो उस लड़की की गलती है फिर?
देखिए, आज हम सभी लोग मिलकर अपनी बेटियों को हर तरीके से सिक्योर, स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
आप देखें, जगह जगह पर पिछले कई वर्षों से इन बातों को सोचते हुए, ध्यान में रखते हुए बेटियों को डिफेंस सिखाया जा रहा है, बेटियों को बोल्ड और स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है, उनको एक अच्छी गाइडलाइन दी जा रही है कि उनको अपनी सिक्योरिटी कैसे करनी है, उनको अपने साथ होते हुए मैं मैं
आपने सवाल का जवाब नहीं दिया कि सड़क पर अगर रेप या गैंग रेप होता तो गारंटी लेती इस बात की कि क्योंकि वो उस ऑटो में नहीं बैठती तो गैंग रेप ही नहीं होता, मानती हैं इस बात को?
देखिए, ये बात नहीं होती कि वो उस ऑटो में बैठी गैंग रेप हुआ, किसी और ऑटो में बैठती ना होता।
हम्म।
अगर हम अपनी बेटियों को एक सिक्योर पॉइंट से शिक्षा देते हैं तो शायद वो थोड़ी जागरूक होती। और आज हम अपनी आने वाली बच्चियों को भी जागरूक करने की भी तो बात करते हैं।
भूम सिंह जी, आपके पास मैं आ रही हूँ एक सवाल के साथ। ना तो उस ऑटो में बैठना चाहिए था क्योंकि जो सही शब्द कहे गए किरण खेर की तरफ से कि पीड़िता थी, जो बेटी थी, उसकी समझ को लेकर भी एक नसीहत देना चाहूंगी कि इस ऑटो में नहीं बैठती। ऑटो में ना बैठने के बावजूद जिन बेटियों के साथ गैंगरेप या रेप होता है, क्या उनको सरकारी सुरक्षा दे पा रही है? भूम सिंह जी।
मैडम किरण खेर इन बातों से अपनी जिम्मेवारी से बच रही हैं। और मैं मैडम भाटिया जी से भी पूछना चाहता हूँ कि जिस दिन जिस बच्ची के साथ वो एक गरीब बच्ची थी, दूसरे प्रदेश से यहाँ नौकरी करने के लिए आई थी, चंडीगढ़ का एक ऐसा माहौल था कि जो हिंदुस्तान में नहीं संसार के अंदर यहाँ की लॉ एंड ऑर्डर की बात सख्त मानी जाती है, परंतु आज हमें इस बात के लिए शर्मसार किया है और दूसरे मैडम ने जो बयान दे के उससे ज्यादा शर्मसार किया है, वो हमें इस तरह की बातों से क्या पेट भरने वाला है यहाँ पे?
हम्म। जी।
क्या इस बात से हमारी बेटियाँ खुल के इस चीज का मुकाबला कर सकेंगी? बशर्ते के भी आप ये चेक करो कि वहाँ बैठना है, वहाँ नहीं बैठना है, किस उसमें स्कूल में जाना है, किस कॉलेज में नहीं जाना है। कल को तो ये कहेंगे भी जो शिक्षण संस्थानों में भी आप देख के जाइए वहाँ लड़के हैं या नहीं हैं, या कुछ और बातें हैं, किस बस में बैठना है, किस ट्रेन में बैठना है, कहाँ नहीं बैठना, ऐसी बातों से आप बच नहीं सकते।
हाँ।
आज मैडम किरण खेर हर मोर्चे पर हर उससे फेल हो गई हैं और चंडीगढ़ के लोग, हरियाणा के लोग इस बात में अपने आप को अपमानित महसूस कर रहे हैं कि यहाँ से एक हमने ऐसी सांसद चुनी कि जो ऐसे बयान दे के
हम्म। रेणु भाटिया जी इस बात से इत्तेफाक रखती हैं क्या आप इतनी हिम्मत जुटा पाएँगे इस चर्चा में इस बात से सहमत होने की कि सांसद के बयान ने शर्मसार किया है चंडीगढ़ को कि सुरक्षा हम नहीं दे सकते, हाथ हमने खड़े कर लिए हैं, बेटियाँ खुद की सुरक्षा के लिए खुद जिम्मेदार हैं।
देखिए, ऐसे कोई शब्द किरण खेर जी ने नहीं कहे कि हम सुरक्षा नहीं दे सकते, उनकी बात का मायने ना बदला जाए।
जी। हम्म।
डेफिनेटली अगर कहीं सुरक्षा में कमी है तो हमें उस सुरक्षा को और बढ़ाना चाहिए। कहीं पर अगर इस तरह के हादसे हो, हो रहे हैं या इस तरह की वारदातें सामने आती हैं तो हमें उन लोगों को पकड़कर सख्त से सख्त कार्रवाई उनके खिलाफ करनी चाहिए, उनको ऐसी सजा देनी चाहिए कि आने वाले लोगों को नसीहत मिले।
हाँ।
ये तो डेफिनेटली हमें करना चाहिए।
मैडम सरकार आपकी है, करना भी आप लोगों को है, करना चाहिए जैसे शब्द
परंतु हाँ बिल्कुल बिल्कुल
जिस दिन जिस दिन मैडम गैंग रेप हुआ,
कहाँ से आ जाते हैं, ये सैद्धांतिक बातें कहाँ से आ जाती हैं कि करना ये चाहिए लेकिन ऐसा होता नहीं, विपक्ष ये बात कहे समझ में आती है।
कर, कर मेरे शब्द को ले रहे हैं करना चाहिए को लेकर, तो मैं ये कहूँगी कि हम कर रहे हैं, जहाँ कहीं भी
जी।
मैडम गैंग रेप के कितने दिन बाद मैडम खेर कितने दिन बाद वहाँ पे प्रेस के सामने आई, लोगों के
कोशिश हो, कुछ भी लोग, जो भी लोग इस तरह के बात पकड़े जाते हैं उनके खिलाफ सख्त
हाँ।
सामने आई, प्रशासन के सामने आई, क्या मैडम की अब आँखें खुल रही हैं इतने दिन बाद आके ऐसा बयान देना?
कार्रवाई होती है। माननीय मुख्यमंत्री जी का, माननीय मुख्य, माननीय मुख्य, माननीय
सतारह तारीख को
हम्म।
मुख्यमंत्री जी का,
ये गैंग रेप हुआ है, उसके मैडम कहाँ सोई हुई थी?
बिल्कुल।
कितने दिन के बाद प्रेस के सामने आई, जो बयान दिया भी तो ऐसा बयान दिया कि जिसके अंदर कुछ भी हम क्या समझें उसको, क्या हम अपनी बेटियों को, अपने बहनों को क्या तसल्ली दें चंडीगढ़ के?
देखिए,
हम्म।
देखिए आपने किरण खेर जी का बयान, आपने
थोड़ा जल्दी भाटिया जी आपके पास मैं फिर से आऊँगी, इस बात का भी जवाब दीजिएगा, एक और प्रतिक्रिया आपसे हम लेंगे। शालिनी जी आपके पास मैं आ रही हूँ। जिस तरह से किरण खेर को अक्सर हम टीवी पर देखते हैं, जो छवि उनकी अभी तक बनी कि छोटे से स्टंट को देखकर रियलिटी शो में उनके आँसू निकल आते हैं, लेकिन उस बेटी का दर्द क्यों नहीं समझती, बिना बाप की बेटी के साथ गैंगरेप किया जाता है। पीड़िता इतनी हिम्मत नहीं जुटा पाती कि अपनी विधवा मां के साथ अपनी पीड़ा को साझा कर सके, अपने दर्द को बता सके, अपने परिजनों तक इस बात को नहीं पहुंचाया जाता। फिर इस तरह के बयान की ऑटो में क्यों बैठी?
जी बिल्कुल ज्योति जी, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि एक विमेन विमेन के दिल को समझती है और आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। मैं भी इस बात के लिए किरण खेर जी की हमेशा इज्जत करती रही हूँ कि संवेदनशील महिला हैं और संवेदनशील महिला को ये बात समझनी चाहिए थी।
जी
अगर तीन लोग एक ऑटो के अंदर बैठे हैं तो बेटी पहले कैसे इस बात का अंदाज़ा लगाए कि वो जो अंदर बैठे हुए लोग हैं उनकी मनोवृत्ति क्या है, वो उसके बारे में क्या सोचेंगे। और एक बात मुझे कभी समझ में नहीं आती कि सारे नियम कायदे कानून बेटियों के लिए बना दिए जाते हैं, डिफेंस के लिए अगर डिफेंस सिखाया जाए, बेटियों को सिखाया जाए।
बिल्कुल। हाँ।
मैं माननीय मोदी साहब की बात को सुन रही थी, मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ यार, अपने बेटों को भी कुछ सिखाइए आप।
बिल्कुल।
आप अपनी बेटियों के लिए ही हमेशा हम कमर कस के रखते हैं, बेटियां ये ना करें, बेटियां वो ना करें। दो साल की बच्ची का बलात्कार हो जाता है, उस समय हम, हम उस बच्ची को क्या सिखा सकते हैं।
बिल्कुल।
तो किरण खेर जी को इस तरह से बात नहीं कहनी चाहिए थी, रादर जरूर ध्यान रखना चाहिए था कि वो ये बात कहाँ से वो लड़की किस तरह से प्रताड़ित हुई, उसके परिवार को कितना नुकसान हुआ, कैसे हम अपराधियों को सजा दे सकते हैं, कैसे सरकार कानून बना सकती है, कैसे हम सामाजिक व्यवस्था में सुधार ला सकते हैं, कैसी शिक्षा प्रणाली हम बनाएं कि हमारे बेटे और बेटियां दोनों सही रास्ते पर चले, और कैसे हम डिफेंस मेजर्स लें ताकि बेटियां भी अपने आप को इस देश के अंदर वैसा ही अनुभव करें जैसा बेटे अनुभव करते हैं।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
रात को किसी बच्ची को दिक्कत ना हो, किसी बस में बैठने में कभी कोई दामिनी किसी भी तरह से प्रताड़ित ना की जाए, इस देश में ऐसे कानून बनाने की जरूरत है।
हम्म। बिल्कुल।
हर घर में बेटी है, हर जगह पे महिला है।
बहुत जरूरी है जी।
जब तक आप इन बातों को नहीं समझेंगे और बयानबाजी से केवल आप काम चलाएंगे तब तक ये देश नहीं चल सकता। लेकिन मैं भाटिया मैम की एक बात से थोड़ा सा तवज्जो मैं रखूंगी, मैं ये ज़रूर कहना चाहूंगी, मुझे भी ये लगता है थोड़ा सा कि जब वो ये कहती हैं कि मैं माँ के तौर पर ये बात कह रही हूँ, ज्योति मैं खुद माँ हूँ, कभी-कभी मैं भी अपनी बेटी को ये बात बोलती हूँ कि आप दिल्ली में रहते हैं, आप उस एरिया में मत जाना, आप रात को मत जाना, जब तक ये देश सुरक्षित नहीं हो जाता, जब तक यहाँ पर कड़े कानून नहीं बन जाते।
हम्म। हाँ। हम्म। नहीं, हम कहें, आप कहें, नहीं, एक माँ कहे, एक पिता कहे, समझ में आएगा, लेकिन हुकूमत में आप हैं, आप सरकार हैं, आपका काम है सुरक्षा देना।
थोड़ा सा मुझे ये जी बिल्कुल बिल्कुल एक सांसद कहे जी वो गट जी।
भाटिया जी आपके पास मैं आऊंगी। उनचास फीसदी जो जनसंख्या है उसका हिस्सा होते हुए मैं इस बयान को सुनकर डरी हूं, सहमी हूं, शर्मसार हूं। साथ ही मेरे परिजन जो है वो भी इस बात से डर सकते हैं कि अगर हमारी बेटी घर से बाहर काम करती है, इस तरह के ऑटो में सवार होकर वो रूम या पीजी पर आती है तो वो सुरक्षित नहीं, क्योंकि चंडीगढ़ की सांसद का ये मानना है। आपको लगता है इस बयान के अर्थ हैं ये?
देखिए, जितनी भी बेटियां घर से बाहर काम करने के लिए निकलती हैं, जैसे अभी डॉक्टर साहिबा कह रही थी कि हम मा, माएँ हैं, हमारी बेटियां हैं, तो हम उनको एक प्रिकॉशनरी मेजर जरूर देते हैं अपनी बात में। ये हमारा स्वभाव होता है।
हम्म।
चाहे हमारा बेटा भी बाहर जाता है, वो बाइक पे जाता है, तो हम उसे जरूर कहते हैं बेटा बड़े ध्यान से चलाना, हेलमेट जरूर पहनना और बहुत फास्ट मत चलाना। ये नसीहत हम बेटों को भी देते हैं इस तरह की बातों की।
उसको ये कभी नहीं कहते कि इस तरह के अपराध मत करना।
और
ये खुद पीएम ने कहा कि बेटों को ये बताया जाए, समझा जाए और पूछा उनसे जाए।
मैं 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 एक एग्जाम्पल, मैं आपको
रुकिए एक बार के लिए, आप रुकिए।
ज्योति जी, ज्योति जी मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे कह रही हूँ कि बेटी को बेटे को हम दोनों को नसीहत देते हैं अपने तरीके से, हर माँ एक नसीहत देती है।
रंजीत रंजन जी आपके पास मैं आऊंगी।
वही बात किरण खेर जी ने कही कि मैंने उसको एक माँ के तौर पे इस बात को कहा।
हाँ।
देखिए, आप और मैं दिल्ली में काम करते हैं, हम कभी जो बेटियां कॉल सेंटर्स में काम करते हैं।
हम्म। चलिए रुकिए आप एक बार के लिए। इस बात को समझना भी बहुत जरूरी है कि एक सशक्त महिला में, एक सांसद में और एक मां में फर्क है। रंजन जी मानते हैं इस बात को। वो माएँ भी वोट करती हैं, वो माएँ भी सुरक्षा की उम्मीद करती हैं सांसद से। सांसद इस तरह के बयान देती है, सफाई देने के नाम पर वो एक मां के तौर पर ये बात कह चुकी थी, ये सफाई दी जाती है।
देखिए, ये आ, जो उनका जो स्टेटमेंट है उसको अगर हम लार्जर कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं तो थोड़ा सा हमें जो मैं जो फील करता हूँ कि ये इसमें जो क्लास के बीच जो हमारा जो डिवाइड है उसको भी बू आती है।
जी।
हम हम थोड़ा सॉफ्ट हो जाते हैं अगर विक्टिम गरीब है, हम में वो एग्रेशन नहीं होता है।
जी।
ये हमारा एक माइंडसेट है, टिपिकल इंडियन माइंडसेट है कि गरीब अगर विक्टिम है तो हम सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन विक्टिम अगर किसी पावरफुल कम्युनिटी से है, रिच फैमिली से है, तो हम एग्रेसिव हो जाते हैं।
हाँ। बिल्कुल। हाँ।
फिर ऐसा लगने लगता है कि हिंदुस्तान अब कुछ भी गलत टॉलरेट करने को तैयार नहीं है।
बिल्कुल, वर्णिका कुंडू पर भी हम चर्चा करेंगे इस बहस में, क्योंकि चंडीगढ़ का ही वो मामला रहा।
तो ये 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 बिल्कुल हाँ, तो ये एक एक हमारा एक जो ये डिवीजन है, ऑब्वियस डिवीजन है, ये इस बात को साबित करता है कि हमारी जो सोच है, हम अपने लोगों के लिए फील नहीं करते हैं।
हाँ।
जब हम फील करते हैं पहले हम डिसाइड करते हैं कि सामने वाला कौन है। अगर वो हमारे क्लास से है तो हम उसके लिए रोते हैं, नहीं है तो हम नहीं रोते हैं।
बिल्कुल, ये बहुत बड़ा एक फैक्टर है कि आर्थिक स्थिति क्या है, बैकग्राउंड क्या है, और इसमें वर्णिका कुंडू जी थोड़ा जल्दी बात पूरी कीजिए।
ज्योति, मैं एक चीज और कहना चाहूंगा कि ये चंडीगढ़ पुलिस में, चंडीगढ़ में भी जो हमारा जो पुलिसिंग है, सॉफ्ट पुलिसिंग है, यूनिफॉर्म से कोई डरता नहीं है, ना ही कोई क्रॉस चेकिंग है, ना ही कहीं अकाउंटेबिलिटी है।
हाँ। हम्म।
तो ऐसे माहौल में बड़ा अटपटा सा लगता है और इस प्रकार के इंसिडेंट्स हो जाते हैं।
बिल्कुल।
हम डिबेट कर लेते हैं, बातें फिर वहीं आकर के खत्म हो जाती है।
बिल्कुल, बातें वही ढाक के तीन पात पूरी स्थिति रहती है। हम एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ हमें रुकना होगा, उसके बाद सवाल कही है कि जो इस तरह के बयान दिए जाते हैं उन पर माफी मांगी जाए या फिर उस बयान का भी बचाव किया जाए। इस तरह के बयान जो हैं वो क्या संदेश देते हैं एक पीड़िता को, उसके परिजनों को, और सरकार ही अगर इस तरह की नैतिक बातें करेगी तो सुरक्षा कौन देगा? इन सवालों के जवाब लेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
तीन लड़के अगर ऑटो में पहले से बैठे हैं तो पीड़िता ने गुनाह कर दिया है और साथ ही उन तीन लड़कों को लाइसेंस मिल गया है गैंगरेप करने का, क्योंकि बयान से इसी तरह की बातें निकलकर सामने आई हैं जो कि चंडीगढ़ की सांसद की तरफ से दिया गया, महिला सांसद की तरफ से ये बयान दिया गया है, बाद में सफाई भी पेश कर दी गई है। ये पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी बीजेपी के चंडीगढ़ के उपाध्यक्ष भाटी की हम बात कर लें, वर्णिका कुंडू मामले में सवाल ये कर चुके हैं कि वर्णिका इतनी रात को सड़कों पर क्या कर रही थी। अगर सरकार पक्ष इस तरह के बयान देगा, अगर सियासतदान इस तरह के सुझाव देंगे सुरक्षा के बजाय, क्या भला हो पाएगा? क्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की जो बातें की जाती हैं वो वास्तविक धरातल पर उतर पाएंगी? इन सवालों के जवाब लेने की कोशिश हम कर रहे हैं। कुछ खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हैं इस चर्चा में। रेणु भाटिया जी, आपके पास मैं आऊंगी, फिर से उसी बात को जानने की सीधे जवाब के जरिए कोशिश करेंगे, सीधा और छोटा सा जवाब आप दीजिएगा। आपने कहा कि बेटियों को हम समझाते हैं, समझाना भी चाहिए, लेकिन इस बात का जवाब मैं चाहूंगी कि अगर तीन लड़के ऑटो में हैं, क्या लाइसेंस उनको मिल गया गैंगरेप करने का, इस तरह की घिनौनी वारदात करने का, जब सांसद इस तरह की बात करती हैं?
बिल्कुल नहीं, ऐसा कोई
कोई लाइसेंस या ऐसी कोई ढील या ऐसी कोई सोच हम उन लड़कों को या किसी भी लड़के को नहीं देना चाहते कि वो इस तरह की सोच भी रख पाए कि बेटियां एक टूल है या कोई भी उनके साथ किसी भी तरह की वारदात कर सकता है।
जी।
हमें इस चीज के लिए और सख्ती बरतनी है, ये हम डेफिनेटली मानते हैं कि जहां कहीं भी ढील है, चाहे वो पुलिस की तौर से हो, चाहे वो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से हो, हमें इसको और सख्ती से बरतना होगा।
हाँ।
<clears throat> और आज समाज को एकजुट होकर इस विषय के विषय पर इकट्ठे मिलकर हमें लड़ाई लड़नी होगी कि हम कैसे इस चीज के लिए
जी। हम्म। नहीं, इकट्ठे नहीं लड़ते ना, चुनाव से पहले आप लोग इस मुद्दे को लेकर चुनाव लड़ते हैं, इकट्ठे कभी लड़ाई नहीं लड़ी जाती महिलाओं की सुरक्षा को लेकर। डोगरा साहब, आपके पास मैं आऊंगी, आपके पास मैं आऊंगी। किरण खेर ने खुद का एक एग्जाम्पल दिया है, उदाहरण उनकी तरफ से पेश किया गया कि मैं जब टैक्सी में बैठती थी, मुझे कोई छोड़ने आता, उसको टैक्सी का नंबर मैं बता सकती थी, बता देती थी अपने सुरक्षा के लिए, लेकिन सभी लड़कियां जो है टैक्सी में नहीं बैठ सकती, ऑटो शेयर भी करनी पड़ती है आम लड़की को, नौकरी करने वाली को, पढ़ने वाली को, तो लगता है कि जस्टिफाई किया जा सकता है इस तरह के बयान से इस अपराध को।
ये आपकी बात बिल्कुल सही है। आप ऑटो में बैठेंगे, टैक्सी में बैठेंगे, किस गाड़ी में बैठेंगे, ये डिपेंड करेगा आपकी फाइनेंशियल स्टेटस के ऊपर।
बिल्कुल।
मैं, मेरा कहना तो सिंपल ये है कि ऐसा क्यों हुआ कि एक लड़की, लड़की के दिल में कोई भय नहीं था कि भी मैं बैठ रही हूँ, मैं स्कूटर में जा रही हूँ, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
हम्म।
हम ऐसा वातावरण पैदा करें, ऐसा डेटरेंस पैदा करें कि जो है लड़की कहीं भी बैठे उसके मन में ये जो है सुरक्षात्मक जो दृष्टि से रहे, सुरक्षा रहे कि मेरे साथ कोई भी गलत काम नहीं हो सकता।
हाँ। बिल्कुल।
तो हमें बातचीत, चर्चा, चर्चाएं हम बहुत करते हैं, ये इंसिडेंट होगी थोड़े दिन में, इसको भी हम भूल जाएंगे।
हम्म।
हमें देखना यह है कि पुलिस की तरफ से क्या एक्शन होने जा रहा है, करना ये चाहिए कि भी इसकी रेकरेंस ना हो। और हम जो है काफ़ी मेजर्स लें पुलिस के द्वारा।
हाँ।
ऑटो रिक्शा में जा रहे हैं, प्रॉब्लम यह है कि क्या सारे ऑटो रिक्शा के ड्राइवर्स की क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स की वेरिफिकेशन पुलिस द्वारा की गई नहीं की गई।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल नहीं होती, नहीं होती। चंडीगढ़ का खुद हमारी टीम ने रियलिटी चेक किया इस बात का कि ना रजिस्ट्रेशन मिलता है, किसका लाइसेंस है, कौन ऑटो चला रहा है, इस तरह की खबरें भी सामने आई।
ए का आइडेंटिटी कार्ड लेके बी स्कूटर को ड्राइव कर रहा है।
हम्म।
प्रॉब्लम ये होती है बिहार या यूपी के लोग जो है चंडीगढ़ में काफी मात्रा में स्कूटर और जो, जो गाड़ियां चला रहे हैं, वो अपना एड्रेस राम दरबार का दे दिया। पुलिस अगर राम दरबार की वेरिफिकेशन करती है वो सफिशिएंट नहीं है, उनका उनका बैकग्राउंड चेक करना चाहिए कि भी जब पैदा हुए तब से वो क्यों आए यहाँ पे, क्या करने आए, क्या कोई उनका क्रिमिनल प्रीवियस रिकॉर्ड है कि नहीं।
बिल्कुल। हाँ।
ये सारी वेरिफिकेशन और जो पीरियडिकली हर एक स्कूटर की जो भी ड्राइवर चलाता है उसका लाइसेंस चेक कर, हाँ ये ये जरूरत है जिससे कि
ये तमाम कदम उठाए जाने की जरूरत है कि पुलिस की देखरेख में तमाम चीजें रहें, थोड़ा आसान हो सकता है, थोड़ी सुरक्षा मिल सकती है।
आसान हो सकता है। हाँ जी।
भूम सिंह जी आपके पास मैं आऊंगी। जो एक और बात कही गई किरण खेर की तरफ से कि बढ़ती जनसंख्या के साथ क्राइम भी बढ़ता है, क्या लगता है ये स्वीकार्य है बीजेपी की तरफ से कि जनसंख्या अगर बढ़ेगी तो महिलाओं के प्रति अपराध भी बढ़ेंगे, जनता मान लें?
मैडम सांसद जी को फिल्मी डायलॉग बोलने के बड़ा एक्सपीरियंस है और उस आज चंडीगढ़ में भी वो इसी तरह फिल्मी डायलॉग के ही संदर्भ में लेते हैं।
हम्म।
मैडम को ये देखना चाहिए था कि सतारह तारीख के बाद वो जो पकड़े गए हैं वो वैसे ही पकड़े गए, वो पेट्रोल भरवाने के लिए किसी उस पर गया, वरना सारे चंडीगढ़ के सारे सुरक्षा की दृष्टि से देखें कैमरे सब फेल हैं।
हाँ। हाँ।
और कोई जितना भी कोई, जैसे अभी डोगरा जी ने कहा कि थ्री व्हीलर्स के ना कोई ड्राइविंग उनके लाइसेंस चेक करता, ना उनकी थ्री व्हीलर की कोई और दूसरी सारी चीजें उनकी पूरी नहीं है।
जी। हम्म।
तो इस बात के लिए उनके पास बिल्कुल टाइम नहीं है, वो फिल्में बनाने में व्यस्त हैं और यही चंडीगढ़ के लोगों से गलती हो गई है।
जी। हम्म। हालांकि उनको मलाल है कि वो फिल्में साइन नहीं कर पा रही जब से वो सांसद बनी है, लेकिन सांसद बनना, सांसद होना कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, ये समझना भी काफी मुश्किल नजर आ रहा है। रंजन जी।
जी, इसमें ज्योति जी, ये जो इनका स्टेटमेंट है पॉपुलेशन वाला, अगर हम देखिए टोक्यो जो सिटी है विश्व का सबसे मोस्ट पॉपुलर सिटी है, वहाँ क्राइम नहीं होती है।
हाँ।
दिल्ली में क्राइम होती है, दिल्ली से में पॉपुलेशन उससे कम है।
बिल्कुल।
ये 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 देखिए इस पर नहीं है, नहीं हो सकता।
ये कोई फैक्टर नहीं हो सकता, ये एक्सक्यूज हो सकता है सिर्फ जब जब आप सरकार में।
ये ये हम देखिए, हम हम जस्टिफिकेशन, हाँ, हम जस्टिफिकेशन इस प्रकार का नहीं दे सकते हैं।
जी।
प्रॉब्लम क्या है कि जहां भी इस प्रकार के जो क्राइम्स होते हैं पूरे world में जो ट्रेंड है, जो कि पुअरली गवर्न्ड कंट्रीज है और पुअर कंट्रीज है, सारे अफ्रीकन कंट्रीज ले लीजिए, पाकिस्तान ले लीजिए, बांग्लादेश ले लीजिए और इंडिया ले लीजिए, यहाँ इस प्रकार के गरीबों के खिलाफ अगेंस्ट इस प्रकार के एट्रोसिटीज होते हैं और सारे जगह होते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है जी।
अब हमारे पास उतने मैकेनिज्म नहीं है, हम चेक नहीं कर सकते हैं, लेकिन जहां है वहाँ हम गुड एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल संभव है, संभव है।
चंडीगढ़ को एक हम एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं, लेकिन वो नहीं कर पा रहे हैं, तो ये एक बड़ा ही सोचनीय और चिंता की बात है।
बिल्कुल। शालिनी शर्मा जी आपके पास मैं आऊंगी। जब किरण खेर से सवाल किया जाता है क्या चंडीगढ़ को महिला आयोग की जरूरत है, तो उनका जवाब कि मेयर जो है चंडीगढ़ की महिला है, एसएसपी भी महिला है, सांसद भी महिला है। क्या लगता है ये महिलाएं समझ पाएंगी उन पीड़िताओं के दर्द को ऐसे बयानों के जरिए, ऐसी मानसिकता के जरिए?
हाँ, ये इस विषय पर तो मैं ये कहूँगी कि बहुत ही शोचनीय बात है कि ये चंडीगढ़ जैसे यूटी को, यूनियन टेरिटरी है चंडीगढ़ और इसे बहुत सुरक्षित माना जाता है महिलाओं के लिए, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर एक घटना के बाद दूसरी घटना, दूसरी घटना के बाद तीसरी घटना, घटनाएं रुकने का नाम ही नहीं ले, ले रही है।
बिल्कुल।
और ये तब है जब यहाँ पर सांसद हमारी महिला है, और ये तब है जब
हाँ।
एसएसपी भी महिला है
यहाँ पर मेयर भी महिला है, और ये
बिल्कुल।
और एसएसपी भी महिला है,
तब है जब यहाँ जी एसएसपी भी महिला है और बहुत सारी महिलाएं यहाँ बहुत डोमिनेटिंग पोजीशंस में हैं।
बिल्कुल।
मैं बहुत हैरान हूँ अगर ऐसी स्थिति में, और ऐसा नहीं है ज्योति जी, नेशनल विमेन जो कमीशन है वो बना हुआ है, बहुत सारे विमेन कमीशन बहुत सारे स्टेट्स में भी बने हुए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि चंडीगढ़ को अब बहुत ही गंभीरतापूर्वक इस बात की तरफ ध्यान देने की जरूरत है, सोचने की जरूरत है।
हम्म। बिल्कुल, दिक्कत यही है कि महिला आयोग भी अगर बना दिया गया, मानसिकता ऐसी ही रही तो क्या भला हो जाएगा?
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कौन सा भला हो जाएगा। और देखिए एक सिंपल सी बात है, डिटरेंट की बात यहाँ पर आई है, मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ। मैंने पहले भी यहीं इसी मंच पर चार पांच दिन पहले ये बात कही थी कि इस देश को डिटरेंट के बिना आप सुधार नहीं सकते।
नहीं चला ही नहीं सकता,
बिल्कुल।
यहाँ के जो लोग हैं इनको यदि आप मॉरल वैल्यूज के आधार पर केवल सुधारेंगे, केवल समाज सुधार से हम चलेंगे, काम नहीं होता।
नहीं हो सकता।
बिल्कुल।
यहाँ पर हम सीट बेल्ट को पहन करके चलते हैं और जैसे ही चंडीगढ़ की बाउंड्री हमारी क्रॉस होती है हम बेल्ट को खोल देते हैं कि यहाँ पर चालान होने की संभावना नहीं है।
हम्म। हम्म। सच्चाई है।
तो इस देश में जब तक सुधार नहीं होते तो डेटरेंट की नीति को अपनाने की जरूरत है।
हम्म। बिल्कुल।
और क्योंकि किरण खेर इस समय रूलिंग पार्टी से वो जो है सांसद हैं, उनका ये फर्ज बनता है कि इस बात को स्ट्रॉन्ग तरीके से जाकर के सरकार के समक्ष रखें, बिल्कुल एक्शन लिया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, कोई एक्शन लिया जाए, कोई कदम उठाया जाए, फैसला नया लिया जाए।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
रेणु भाटिया जी, रंजन साहब आपके पास आएंगे। रेणु भाटिया जी आपके पास मैं फिलहाल आ रही हूँ। आपके चंडीगढ़ के बीजेपी उपाध्यक्ष हैं, उनकी तरफ से कहा गया था कि इतनी रात को वर्णिका क्यों आई, सड़कों पर क्यों थी। अभी आपकी सांसद कहती हैं कि तीन लोग अगर ऑटो में बैठे हैं तो लड़की ना बैठे। आपको नहीं लगता कि बीजेपी एक बुकलेट जारी कर दे कि लड़कियां क्या करें, लड़कियां क्या ना करें, तब वो सुरक्षित हो सकती हैं?
देखिए, मुझे लगता है आप शब्दों को थोड़ा अलग तरीके से ले रहे हैं और मुझे लगता है इन बातों की हमें आवश्यकता भी नहीं है कि बीजेपी क्या कैसी बुकलेट निकाले और कैसी ना निकाले।
हाँ।
ये एक प्रिकॉशनरी मेजर है जो हम सबको समझना चाहिए और जहां कहीं पर भी कमी है सुरक्षा की दृष्टि से, मैंने पहले भी कहा, माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपने पहले भाषण में सरकार बनते ही एक बात कही थी, शायद आप रिकलेक्ट कर पाए उस बात को, कि यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार की भी गलती अगर किसी की पाई जाएगी तो उसके खिलाफ एक बराबर कार्रवाई होगी, चाहे वो अधिकारी हो, कर्मचारी हो, ये सारी बात।
ठीक है, वो तमाम चीजें हैं। सवाल सवाल थोड़ा अलग था, सवाल थोड़ा अलग था।
तो नहीं, अलग नहीं अलग नहीं, जुड़ा जुड़ा हुआ है, ज्योति जी जुड़ा हुआ है, मैं इसलिए कह रही हूँ कि हमें अपनी,
साथ ही तमाम दर्शकों को हम बता दें, रुकिए एक बार के लिए, रुकिए आप, रुकिए, जोड़िएगा, जोड़िएगा, बात पूरी कीजिएगा। तमाम दर्शकों को हम जानकारी दे दें, सांसद किरण खेर को लेकर तमाम चर्चा हम कर रहे हैं, लगातार उनको फोन करने की कोशिशें भी हम कर रहे हैं। इस बयान को लेकर जो बात उनकी तरफ से कही गई उसको लेकर हम बातचीत की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सांसद साहिबा फोन नहीं उठा रही, ये जानकारी हम दर्शकों को दे दें। भाटिया जी बात पूरी आप कीजिए। साथ ही मैंने ये जानना आपसे चाहा था कि रात को लड़कियां ना निकले, इस तरह के ऑटो में ना बैठे, तो 15 अगस्त को जो 12 साल की लड़की के साथ जो वारदात की गई, वो लड़की क्या करे? दिन दहाड़े सरे रहा उस वारदात को अंजाम दिया गया, उसके लिए क्या फैसला हो सकता है, उसके लिए क्या सुझाव हो सकता है आपकी तरफ से, आपकी सांसद की तरफ से?
देखिए ये दुखद है कि आज बेटियों के साथ ऐसा हो रहा है। आज 21वीं सदी में हम बेटियों को बाहर पढ़ने भेज रहे हैं, काम करने भेज रहे हैं, परंतु फिर भी इस तरह की मानसिकता वाले लोग अभी भी हैं।
हम्म
परंतु हमारे, हम लोग कोशिश कर रहे हैं, हमारा प्रयास हर तरह से यही है कि अधिक से अधिक सजा का प्रावधान हो, अधिक से अधिक उन लोगों को पकड़कर उनके साथ वैसा किया जाए ताकि उनकी उनके साथ किया हुआ नसीहत जो है।
नहीं, इस मानसिकता इस मानसिकता के साथ हो पाएगा क्या? शालिनी जी आपके पास भी मैं आऊंगी, भानु सिंह जी आपके पास मैं आ रही हूँ, फिलहाल भूम सिंह जी माफ कीजिए आपके पास मैं आ रही हूँ। रेप घरों में भी होते हैं, बढ़ती जनसंख्या के साथ भी क्राइम बढ़ता है, तो लगता है कि मंशा है बीजेपी की सख्त कानून बनाने की, सख्त सजा के प्रावधान की।
इन बयानों से बिल्कुल नहीं लगता कि बीजेपी की कोई मंशा है।
हाँ।
अगर कोई मंशा होती, मैं अब भी यही बात कहता हूं कि अगर सांसद जी की यहां से वो तुरंत इसके ऊपर कोई एक्शन लेती उस बच्ची को, अब वही बात हम जो कर रहे हैं कि इसमें भी गरीब और अमीर को देख रहे हैं वो।
हम्म। बिल्कुल।
अगर वो अमीर की बच्ची होती तो शायद बहुत ज्यादा वो और लेते। वो एक बिल्कुल गरीब बच्ची थी जो दूसरे राज्य से आई है, यहाँ नौकरी कर रही थी वो, और उसका पारिवारिक भी वो इतनी ज्यादा दुखी थी कि अपनी माँ तक को नहीं बात बताना चाह रही थी।
हम्म। हाँ। बिल्कुल आर्थिक तौर पे कमजोर थी, ये बात तमाम बताई गई। जी।
तो ऐसे में सांसद जी ने बिल्कुल आंख मीच ली।
हम्म।
मैं मैडम भाटिया जी से यही कहना चाहता हूं कि अगर ऐसा क्यों हुआ है, उसके क्यों नहीं उसके सुरक्षा के एकदम क्यों नहीं उसके चंडीगढ़ के सांसद जी यहां उनके साथ खड़े हुए, क्यों नहीं भारतीय जनता पार्टी की आज जो सरकार के अंदर है।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। ये ये बड़ा सवाल है। साथ ही डोगरा साहब आपके पास मैं आऊंगी। वर्णिका कुंडू का जो मामला रहा उसकी चर्चा भी हम लगातार कर रहे हैं। किस तरह से हाई प्रोफाइल मामला था, मीडिया में आया, उसके बाद नेता से लेकर मंत्री, विधायक, सांसद तमाम पंचकुला पहुंचते हैं, वर्णिका के घर पर मुलाकात वो करने जाते हैं। चूंकि गरीब घर से ये पीड़िता है तो सेक्टर 16 के अस्पताल में भी सांसद नहीं पहुंचती मुलाकात के लिए।
ये बात बिल्कुल सही है। हाई प्रोफाइल जो सोसाइटी के लोग हैं उनके प्रति हमारी सोच बदल जाती है, गरीब के प्रति हमारी सोच थोड़ी डिफरेंट रहती है।
बिल्कुल।
करना यही चाहिए कि विक्टिम इज़ ए विक्टिम, चाहे विक्टिम गरीब परिवार से आया हो या विक्टिम बड़े परिवार से आया हो, हमारी सोच एक जैसी होनी चाहिए।
हाँ।
पुलिस की सोच भी यही होनी चाहिए कि उनको इस केस को वर्कआउट करना है, ये नहीं कि भी ऊपर से कोई दबाव आएगा तब करेंगे। हालांकि चंडीगढ़ पुलिस का रोल इसमें अप्रिशिएबल है, उन्होंने कम से कम बिना आइडेंटिटी के सीसीटीवी फुटेज के बेसिस पे भी तीन मुलजमान को पकड़ा है, उनका बड़ा अच्छा काम रहा है, पर करना ही चाहिए थोड़ा प्रॉम्प्ट एक्शन।
हम्म। जी। हम्म। नहीं, उनके उनके काम का भी हमने रियलिटी चेक किया और 20 नवंबर को हमारी टीम चंडीगढ़ की सड़कों पर घूमी, कितनी पुलिस मुस्तैद है ये जानने की कोशिशें हमने की, कहीं पीसीआर नजर नहीं आई सर।
हाँ जी,
और साथ ही हमारी जो सहयोगी मेरी रही नेहा वालिया, वो सड़क पर खड़ी रही पूरी रात, पीसीआर पास से गुजरती है, पीसीआर रुककर ये भी नहीं पूछती कि अकेली लड़की इतनी रात को क्यों खड़ी है, उसे किस चीज की जरूरत है, क्या वो सुरक्षित है या फिर नहीं।
हाँ, पुलिस का काम ये सही है कि पुलिस कभी-कभी गायब हो जाती है, पुलिस को कंटिन्यूअसली उनकी ड्यूटी होनी चाहिए जिससे कि हम अपने आप को सुरक्षित महसूस करें।
हाँ।
और रात को अगर कोई लड़की अकेली गई तो शायद पुलिस वाले ये भी डरते हैं कि भी अगर हम लड़की से पूछेंगे तो लड़की पता नहीं क्या करेगी।
हम्म। हाँ।
ये प्रवृत्ति भी पुलिस में है, तो पुलिस वालों ने शायद इसलिए नहीं पूछा होगा।
जी।
पर मेरा कहना यह है, ये आपका मानना बिल्कुल सही बात है कि भी पुलिस वाले सड़क से नदारद हो जाते हैं।
ठीक है। नहीं, ये जरूरी है, कम से कम पूछा जाए जवाब क्या आएगा, स्थिति क्या होगी, वो बहुत बाद की बातें हैं।
हाँ हाँ, उससे पूछा जाए बेटे तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कैसे
अगर वारदात हो
हाँ जी, बिल्कुल
खड़ी हो,
जाती है, वारदात हो
बिल्कुल।
हाँ कैसे खड़ी हो, हाँ जी,
जाती है तो चंडीगढ़ पुलिस को जवाब देना पड़ता है, फिर चंडीगढ़ पुलिस से सवाल फिर किए जाते हैं।
देना पड़ेगा, देना पड़ेगा।
जी
पुलिस ड्रेस में है, उसके बाद हथियार है, उसके बाद सब
हाँ, तो अगर पूछ लें तो कोई बुरी बात
बिल्कुल
कुछ है।
नहीं।
बिल्कुल। रंजन जी आपके पास मैं आ रही हूँ, आप कुछ कहना भी चाह रहे थे, वो बात भी पूरी कीजिएगा। साथ ही आपसे मैं ये जानूंगी, ये सुझाव दिया गया है किरण खेर की तरफ से, अगर दिक्कत होती है, परेशानी होती है तो 100 नंबर पर फोन कीजिए। रियलिटी चेक के दौरान हमने खूब फोन नंबर मिलाने की कोशिशें की, 100 नंबर पर डायल करने की कोशिशें की, लगातार फोन बंद मिला, उसके बाद फोन बिजी आता है, किसी तरह का कोई रिस्पॉन्स चंडीगढ़ पुलिस की तरफ से नहीं मिलता।
ज्योति जी देखिए, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मैं 21 साल से इस प्रोफेशन में हूँ और मैं दिल्ली से यहाँ आया हूँ।
हम्म।
एडीजीपी जिन जब मैंने रिपोर्टिंग कैरियर स्टार्ट किया उस समय जो आईपीएस ऑफिसर्स थे वो आज एडीजीपी हैं, उनमें से डीजीपीज हैं, सबको मैं जानता हूँ।
जी।
लेकिन मेरी भी हिम्मत नहीं होती है कि मैं पुलिस को फ़ोन करूँ।
हाँ।
मैं अगर देखता हूँ कि कहीं कुछ हो रहा है तो मैं अवॉइड करता हूँ कि चूंकि पुलिस की जो अप्रोच है वो इनकरेजिंग नहीं है, वो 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 थोड़ा सा वो कॉम्प्लिकेटेड है।
हम्म। बिल्कुल, छवि, छवि भी सही नहीं। जी।
वो जो पुलिस और पब्लिक के बीच में जो सिनर्जी होनी चाहिए विथ ह्यूमन टच, वो मिसिंग है।
हाँ।
पुलिस का प्रेजेंस कॉन्फिडेंस जनरेट नहीं करता है, आदमी डर जाते हैं, अरे पुलिस है भागो, पता नहीं पकड़ करके बैठा के क्या पूछने लगे, कोई पता नहीं कोई क्राइम कबूल करवा ले।
हम्म।
मैं यह नहीं कहता हूं कि पुलिस ऐसा नहीं करती है या करती है, एक लोगों में एक परसेप्शन बन गया है।
हाँ।
दूसरी बात जो सबसे मैं बड़ी बात कहना चाहता हूं कि देखिए, चंडीगढ़ ऐसे शहर, जब यहाँ के लोग बाहर जाते हैं, दूसरे शहरों की टूर करते हैं, दुनिया में कई एक ऐसे शहर हैं ज्योति जी जहाँ की इस प्रकार की घटनाएं once in a blue moon होती है।
जी। हाँ।
आप तेल अवीव जाइए, आप कोई भी यूरोपियन कंट्री जाइए, आप जापान जाइए, साउथ कोरिया जाइए, आप चीन के कुछ शहरों का डेटा इकट्ठा कीजिए, you take details from the Colombo city, वहाँ ऐसा नहीं होता है।
hmm. बिल्कुल।
हमारे यहाँ क्यों होता है? हम उनसे क्या सीख रहे हैं? सीख करके कोई बातों को इम्प्लीमेंट करें, लोगों को हम बताएं, लोगों को अपने साथ जोड़ें, रैंडम चेक करना। जो आपने बिल्कुल सही कहा कि हम तो ग्यारह बारह बजे रात में हम जाते हैं, हम तो डर जाते हैं, हम तो हम तो उनसे भी डरते हैं, इनसे भी डरते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
प्रॉब्लम तो ये है कि हम दोनों से लोग डरते हैं, पुलिस से भी डरते हैं और जो क्रिमिनल्स हैं उनसे तो डरते ही हैं।
हम्म। हाँ।
ये इस देश का दुर्भाग्य है और चंडीगढ़ में ऐसा लोगों की फीलिंग है, ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है।
जी। हम्म शालिनी जी।
जी बिल्कुल, बड़े बिल्कुल ठीक कह रहे थे रंजन जी आप। हम भी महिला होने के नाते छोटी उम्र से लेकर के जब मैं छोटी थी या जब हम लोग जैसे जैसे बड़े होते हैं, जिस उम्र में ज्योति है आज भी ये उम्र है, लेकिन आज भी हम लोग सड़कों पर रात को निकलने से डरते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
मुझे नहीं मालूम ये देश कब हमारे लिए सुरक्षित होगा।
हाँ।
मुझे नहीं मालूम, मेरी बेटी भी मुझसे अक्सर ये सवाल करती है कि ऐसा कौन सा दिन होगा जब मेरे लिए ये देश सुरक्षित होगा, भविष्य कैसा होगा नहीं मालूम।
हम्म। बिल्कुल। हाँ।
कहीं ना कहीं खामियां मुझे लगता है हर सरकार में रही हैं, खामियां हमारे कानून में भी रही हैं, खामियां हमारे समाज में भी रही हैं, खामियां हमारे दिलों में भी रही हैं और खामियां हमारे सुधार करने के तरीकों में रही हैं।
बिल्कुल। हाँ।
और सबसे बड़ी खामियां रही हैं महिलाओं में, खासकर तब जब महिलाएं उच्च पदों पर पहुंच जाती हैं, उन्हें कोई जिम्मेदारी के पद मिल जाते हैं और उसके बाद न मालूम क्यों वो दूसरी महिलाओं की समस्याओं को भूल जाती हैं।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल, दूसरी महिलाओं को लेकर वो क्या सोचती है, पीड़िताओं को लेकर उनकी मंशा और मानसिकता क्या है, ये वो भूल जाती हैं।
जी बिल्कुल, हाँ ये वो।
भाटिया जी, आपको लगता है कि सांसद किरण खेर भी भूल चुकी हैं?
उनको एजिटेट करना चाहिए मेरे हिसाब से। उनको तो लोगों को कहना चाहिए कि चंडीगढ़ की सारी महिलाएं आ जाओ, हम
रेणु भाटिया जी, आपको आवाज मिल पा रही है मेरी?
मैं मेरे को मिल रही है आवाज़।
आपको लगता है कि ऊंचे पद पर पहुंचने के बाद इस तरह की बातों को भूल जाती है कि एक पीड़िता पर क्या गुजरेगी?
बिल्कुल नहीं। अगर आप ये बात किरण खेर जी के लिए कह रहे हैं तो आप उनका किसी भी दिन का संसद का स्पीच उठाकर सुने तो आप एहसास करेंगे कि उन्होंने महिलाओं के लिए आ, कितने अच्छे तरीके से अपना व्यक्तित्व वक्तव्य वहां रखा है।
हम्म। हम्म। जी।
तो तब आप एहसास करेंगे कि वो अपने पद पर पहुंचकर इस तरह से
नहीं, संसद में
संसद
कुछ नहीं बोली।
भाषण दे देने से या
में तो
चंडीगढ़ में
दूसरी बात,
चुनावी रैलियों में,
क्यों नहीं करते?
भाषण नहीं, भाषण नहीं, भाषण
जनसभाओं में भाषण दे देने से
संसद में तो
नहीं, भाषण नहीं,
क्या महिलाएं सुरक्षित हो गई?
जहां के सांसद हैं वहां के वहां
मैं भाषण नहीं कह रही हूँ ज्योति,
क्या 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 सांसद को
का क्यों नहीं करते?
ज्योति मैं भाषण नहीं कह रही हूँ,
सर्टिफिकेट मिल गया कि आप चूंकि संसद में अच्छा बोलती हैं तो गैंगरेप की पीड़िता को लेकर आप कोई भी सुझाव दे दीजिए, क्या इसका लाइसेंस मिल गया सांसद को?
बिल्कुल नहीं ज्योति। आप देखिए बात का मीनिंग ना बदलिए। मुझे मुझे लगता है ये बड़ा सेंसिटिव सब्जेक्ट है और अगर कहीं खामी रही भी है तो उस चीज को हमें सुधार में लाना है, ना कि हमें उस चीज को बिगाड़ कर करके और पॉलिटिकल एक एजेंडा बना लेना है।
जी। हम्म। भूम सिंह जी, आपको लगता है चीजें सुधरेंगी?
मुझे लगता है हम सबको मिलकर
मैडम, जो सांसद जी के पास इतना भी समय नहीं कि उस बच्ची का वो दुख देख लें।
हाँ।
सांसद जो चंडीगढ़ में जो क्राइम हो रहे हैं उसके ऊपर कुछ बात ना करें, यहाँ आके देखें भी ना, वो पार्लियामेंट में बैठे रहें।
हम्म।
सिर्फ पार्लियामेंट, यहाँ के लोगों ने पार्लियामेंट में भेज दिया और वहीं तक रहें, वहीं बंगले में रहें या अपनी फिल्में बनाएं, अपने उसमें व्यस्त रहें। हमारे यहाँ पे कुछ क्राइम हो जाते हैं, सुरक्षा की दृष्टि से कोई बात करें, कोई और बात कहें, हर बात को टालना, हर बात को फिल्मी डायलॉग की तरह टाल देना मैडम की आदत बन चुकी है ये एक तरह से।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल स्वीकार्य स्वीकार्य नहीं होना चाहिए किसी भी लोकतांत्रिक देश में। बहुत जी जी थोड़ा जल्दी थोड़ा जल्दी थोड़ा जल्दी।
ज्योति, एक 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 पल के लिए आप एक पल सिर्फ मुझे देंगे तो मैं एक बार ज़रूर आपसे कहना चाहूँगी कि मैंने ये अनुभव किया व्यक्तिगत जीवन से भी और अपने सामाजिक जीवन से भी कि जहाँ पर मुद्दे महिलाओं को लेकर के आते हैं वहाँ पर न मालूम क्यों कि महिलाएं संवेदना शून्य हो जाती हैं, न मालूम वो क्यों भूल जाती हैं कि हमने भी इन लम्हों को, इन पलों को जिया है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हाँ।
रादर मैं यहाँ पर डिबेट में भी देख रही हूँ, मैं बाहर भी देखती हूँ, हमारे पुरुष साथी, हमारे भाई, हमारे बेटे ज़्यादा संवेदनशील होते हैं।
हाँ।
देखिए, जिन्होंने रेप किया, जो, जिन्होंने क्राइम किया, वो बेटे भी हमारे ही हैं, लेकिन उनकी प्रवृत्ति खराब है।
हम्म।
हमारे पास बहुत अच्छी प्रवृत्ति के बच्चे भी हैं, बहुत अच्छी प्रवृत्ति के पुरुष भी हमारे पास हैं, हमारे भाई, हमारे बेटे भी हैं, वो सोचते हैं और हम महिलाएं ही नहीं समझ पाती इन चीज़ों को। ये बहुत, मुझे इस बात पर बहुत आपत्ति होती है और दिक्कत होती है।
बिल्कुल, ये बहुत दुखद है, बहुत दुखद कि एक महिला सांसद एक बार फिर से नहीं समझ पाई। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का वक्त देने के लिए, चर्चा में जुड़े रहने के लिए। तो एक बार इससे पहले सांसद किरण खेर कह चुकी हैं कि जब से एक्टर से वो सांसद बनी है, ट्रैक्टर बन गई हैं। ये ट्रैक्टर, टैक्सी और ऑटो की बातों से निकलकर कब बेटियों को सुरक्षा दी जाएगी और कब पीड़िताओं के दर्द को महिला सांसद किरण खेर समझेंगी, इस सवाल का हमने जवाब लिया। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।